गुड इवनिंग आज हम एलेवेंथ के सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं। ये सेशन हो जाएगा 2020-22। 2020-22 के जो बच्चे हैं, 2020-22 के सेशन के जो बच्चे हैं, जो हाल ही में मैट्रिक पास किए हैं, उन सभी बच्चों के लिए आज से हम पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं। आज से हम आपका सेशन स्टार्ट कर रहे हैं। Concept of physics, KG road Ara, by Manish Kumar, mobile number eight five three double nine one five nine two nine. इस नंबर से आप हमसे व्हाट्सएप पर जुड़ सकते हैं। हमारा कोचिंग केजी रोड आरा में स्थित है, कंसेप्ट ऑफ physics के नाम से। डायरेक्ट मेरा नाम मनीष कुमार, हम डायरेक्टर प्लस मोटिवेटर और टीचर हैं। अब हम आप लोगों का इस संस्थान में concept of physics KG road Ara में स्वागत करते हैं और सेशन को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, बहादुर एक नॉर्मल मानसिकता हमारे आसपास समाज में स्थित है कि सबसे टफ सब्जेक्ट कोई है तो physics है। सबसे ज़्यादा डरने वाले बच्चे physics से हैं। आप पीछे के डाटा देखेंगे, पीछे के रिकॉर्ड बिहार बोर्ड के उठा के देखेंगे तो सबसे अधिक फेल होने वाले बच्चे physics में होते हैं। सबसे ज़्यादा बच्चे physics में फेल होते हैं। तो physics में फेल होने के तीन कारण हैं और physics अच्छा लगने के भी तीन कारण हैं। हम लोग आज कुछ यूँ ही बातचीत करते हैं और पढ़ाई को हम आगे बढ़ाएंगे। तो physics में फेल होने के तीन कारण क्या हैं हमारी नज़र से, ये अपना अपना विचार होता है। तो मेरा विचार क्या है, physics टफ क्यों लगता है, physics में बच्चे फेल क्यों होते हैं? तो सबसे पहला कारण क्या है हमारे समाज में कि physics मैथ की वजह से कमज़ोर हो जाता है। आज के सिचुएशन में हम लोगों में मैथ उतना स्ट्रांग नहीं रह गया, जितना स्ट्रांग पहले था उस तरह से मैथ नहीं रहा, और मैथ कमज़ोर हो जाने की वजह से physics कमज़ोर हो गया। physics के बारे में कहा जाता है कि physics is the language of mathematics, भौतिकी गणित की भाषा है। यानी भौतिकी जो है वो गणित की भाषा है, जिसको गणित की भाषा समझ में आती है उसी को भौतिकी समझ में आएगी।
क्या मतलब है इसको ऐसे समझिए कि राम एक लड़का है जो बोल रहा है और हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि राम क्या बोल रहा है, हमको समझ में नहीं आ रहा। तो बगल में एक मोहन नाम का लड़का है, हम उससे पूछ रहे हैं कि राम क्या बोल रहा है, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो मोहन कहता है कि सर ये जो बोल रहा है ना, ये बंगाली भाषा बोल रहा है, राम जो बोल रहा है वो बंगाली भाषा बोल रहा है। यानी मोहन हमसे ये कहना चाहता है कि सर यदि आप राम की भाषा समझना चाहते हैं तो आपको बंगाली भाषा आनी चाहिए, तो वहीं आपको राम की भाषा समझ में आएगी। क्यों? क्योंकि राम बंगाली बोलता है। राम जो बोलता है वो हमें समझ में नहीं आ रहा। तो राम जो बोलता है वो हमें समझ में नहीं आ रहा, तो हम मोहन से पूछते हैं कि राम क्या बोल रहा है, तो मोहन कहता है कि सर राम बंगाली भाषा बोल रहा है। यानी मोहन ये कहना चाहता है कि सर यदि आप राम की भाषा समझना चाहते हैं तो आपको बंगाली भाषा आनी चाहिए, क्योंकि राम जो बोल रहा है वो बंगाली भाषा बोल रहा है। यानी यदि आप चाहते हैं कि आपका physics अच्छा हो तो आपको मैथ की भाषा आनी चाहिए, मैथ ठीक होना चाहिए, क्योंकि मैथ की भाषा आएगी तो ही आपको physics समझ में आएगा, क्योंकि physics is the language of mathematics. भौतिकी जो है गणित की भाषा है। दूसरा कारण क्या है? दूसरा कारण क्या है? तो आज के बच्चों में भौतिकी में इंटरेस्ट कम हो जाना। भौतिकी में इंटरेस्ट कम है। क्यों कम है? क्यों कम है? क्योंकि उनको पढ़ाने वाले टीचर जो हैं उनको इस तरह से भौतिकी से रूबरू कराते हैं, भौतिकी से इस तरह से परिचय कराते हैं कि उनको टेंशन हो जाता है देख करके, उनको डर लगने लगता है भौतिकी से, physics से डर लगने लगता है, क्योंकि physics से परिचय ही उनको शुरू से कराया गया इस तरह से कि physics एक बहुत विकराल रूप है, physics बहुत बड़ा टफ टॉपिक है, इसीलिए उनके दिमाग में एक डर बन गया, वहम बन गया। इसको एग्जाम्पल से समझिए। पेश करने में बड़ा मायने रखता है। यदि कोई चीज़ आप पेश करते हो तो बड़ा मायने रखता है कैसे आप पेश कर रहे हैं। शुरू से हम लोगों अमरीश पुरी एक मूवी में विलेन का रोल करते हैं, अमरीश पुरी से आप लोग परिचय किए होंगे, अमरीश पुरी के देखे होंगे, या शक्ति कपूर का विलेन का रोल करते हैं। तो अमरीश पुरी का इमेज हमारे दिमाग में बन गया। हमारे घर में दादा दादी वीडियो देखते हैं, फिल्म देखते हैं, तो कहते हैं कि बड़ा ही हरामी है। जैसे उसको फोटो में देखते हैं तो बड़ा हरामी, क्यों भाई? क्योंकि हमेशा वो गलत रोल करता है, निगेटिव रोल करता है, दिमाग में बन गया है कि वो विलेन है। और यदि किसी मूवी में वो सही भी रोल किया होगा ना, तो भरोसा नहीं होता है कब बदल जाए, क्योंकि दिमाग में बना हुआ है उसका निगेटिव रोल, परिचय कराया गया है इसी तरह से कि वो खराब इंसान है, इसीलिए हम उसको सही करता है ना तो मन नहीं मानता। लेकिन यदि किसी व्यक्ति से कोई ऐसा व्यक्ति हो जो हमेशा सही रोल करता हो तो गलत करता है तो यकीन नहीं होता।
इसको एक और एग्जाम्पल समझिए, पेश करने में कितना डिपेंड करता है। हॉरर मूवी देखे होंगे, हॉरर मूवी, हॉरर मूवी में, भूताह पिक्चर में इस तरह से दिखाया जाता है कि कुछ भी होता है तो डर लगता है। रात में दरवाजा भी कोई खोलेगा ना तो लगता है कि उन्हें से भूते आई। नल का पानी भी गिर रहा है ना बूंद से टप टप, तो भी लगता है कि भूते उसमें से निकल के आएगा। एक दिमाग में बन गया है क्योंकि हॉरर मूवी है। हॉरर मूवी में कुछ भी होगा तो लगेगा कि वहां से भूते आ रहा है। रात में हीरो या हीरोइन कोई जो है घूमना शुरू करेगा, निकलना शुरू करेगा तो टेंशन होता है, काहे जाता ही, क्या जरूरत पड़ती है मैं कोई लाके, टेंशन बन गया क्योंकि हॉरर मूवी को पेश ऐसे किया जाता है। कुछ भी होगा तो कुछ नया टेंशन बना रहेगा। यही आप कॉमेडी पिक्चर देखिए, पांच ताला मकान से गिरते हुए दिखाएगा फिर भी टेंशन नहीं रहेगा, क्योंकि आपको जानते हो कि मरी ना, कॉमेडी पिक्चर में कोई मरता नहीं है। देखिए कहीं भी बिजली का तार पर गिर गया है, गोली लग गया है, फिर भी वो देखेगा कॉमेडी का, क्योंकि आप निश्चिंत हैं, क्योंकि पेश ऐसे किया जाता है कि आपको कन्फ्यूजन नहीं रहता, आपको, आपको पता है कि एकदम कॉमेडी ही होने वाला है। ये होता है पेश करने का तरीका। मायने रखता है कि कैसे आपके सामने परिचय कराया गया भौतिकी से। यदि आपको भौतिकी को हॉरर मूवी की तरह पेश किया जाएगा तो आप हमेशा डरिएगा, किसी भी थ्योरम को पढ़िएगा तो ऐसा लगेगा, ऐसा लगेगा कि यहाँ पर जो है कुछ अजूबा होने वाला है, यहाँ पर फार्मूला में कुछ अलग चीज़ छिपा हुआ है, हॉरर मूवी की तरह आपको पेश किया गया। लेकिन यदि आपको भौतिकी का परिचय कॉमेडी की तरह किया जाए, एक आसान शब्दों में पेश किया जाए, तो यकीन मानिए आपको भौतिकी बहुत आसान लगेगा। तो physics के टफ होने का एक कारण है आपको गलत शिक्षक से परिचय होना। एक ऐसा शिक्षक जो आपको सरल भाषा में, आसान शब्दों में भौतिकी से आपका परिचय नहीं करा पाया। यदि आपको भौतिकी को आसान शब्दों में परिचय कराया गया होता तो आज आपका भौतिकी बहुत आसान होता। तो जिन बच्चों से, जिन बच्चों के गुरुजन, जिन बच्चों के शिक्षक वैसे मिले जिनको भौतिकी आसान भाषा में परिचय कराए हैं, तो आज उनको भौतिकी आसान लगता है। और जिन बच्चों को गुरुजन शिक्षक जो है वैसे नहीं मिले तो उनको भौतिकी टफ लगता है। ऐसा नहीं है कि सभी शिक्षक उसी तरह के हैं, कुछ शिक्षक आसान शब्दों में भी पेश करते हैं और कुछ शिक्षक जो है टफ शब्दों में भी आपको पेश करते हैं। तो अब हम तीसरा कारण बता रहे हैं टफ होने का कि physics में इतने बच्चे फेल क्यों होते हैं। physics में फेल होने का एक मुख्य कारण ये भी है, physics में फेल होने का एक मुख्य कारण ये भी है कि physics का एग्जाम फर्स्ट डे होता है। फर्स्ट डे ही physics का एग्जाम होता है हमेशा। और बच्चा जो है हमारे यहाँ आप जानते ही हैं, बहुत से बच्चे नकल पर भरोसा करते हैं, चोरी पर भरोसा करते हैं। कुछ बच्चे चोरी नहीं भी करते हैं तो डरे रहते हैं, तो पहला दिन जो है कुछ याद भी है तो भी भूल जाते हैं। और जो लोग चोरी पर भरोसा किए रहते हैं वो कहते हैं कि चल आज पहल का दिन देख लिया, कैसन बा, का माहौल बा, काल से कल जाई, तो पहल का दिन माहौले जाने में फेल हो गलन।
कुछ बच्चे पहल का दिन इतना डरे रहते हैं कि उनको पा, पास हुए भी हैं तो नंबर physics में कम आया है। तो physics में फेल होने का या नंबर कम होने का एक मुख्य कारण ये भी है कि भौतिकी का एग्ज़ाम फर्स्ट डे होता है। ये मेरा अपना विचार है। अब यही बात सिंपल सी बात है, physics के इजी लगने का आसान भाषा क्या है, physics आपको आसान कैसे लगेगा? तो एक, आपको गणित आना चाहिए, मैथ बहुत अच्छा होना चाहिए। दूसरा, आपको शिक्षक वैसे मिले जो कि आपको भौतिकी का परिचय आसान भाषा में आसान तरीक़ों से करा सकें। और तीसरा, यदि हम बात करें तो आपका इंटरेस्ट, यदि आप भौतिकी में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट लेते हैं, भौतिकी को आप समझना स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा भी रुचि लेते हैं, तो आपको आसान लगेगा। और सवाल है कि सर ज़बरदस्ती भौतिकी में तो इंटरेस्ट लेंगे नहीं। मान लीजिए हम किसी को ज़बरदस्ती कहें कि आप इसमें इंटरेस्ट लीजिए तो लेगा, तब कैसे लेगा? तो हम आपको कुछ एग्जाम्पल समझाने की कोशिश करते हैं कि भौतिकी को कैसे पढ़ा जाता है। भौतिकी को कैसे पढ़ा जाता है यदि आपके दिमाग में बन जाएगा तो यकीन मानिए, भले ही आपको physics का कोई रूल याद हो या ना हो, लेकिन आप जब कोई चीज़ देखिएगा तो इतना तो ज़रूर समझ में आ जाएगा कि ये physics इसमें है या नहीं है। कुछ एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं। जैसे पेंसिल, पेंसिल आप जानते होंगे, पेंसिल, कट पेंसिल जो होता है, तो उस पेंसिल से हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई कागज़ ऐसे रख के और ऐसे भी लिख सकते हैं पेंसिल से, और ऐसे भी लिख सकते हैं। लेकिन जो हमारे पास कलम होता है, जो हम लोग का कलम है, कलम से ऐसे नहीं लिख सकते, केवल ऐसे लिख सकते हैं। सवाल है ऐसा क्यों, आखिर क्या रीजन है? दूसरा आप टर्म समझिएगा एग्जाम्पल में कि कुछ लोग सुने होंगे आप लोग कि साबुन लगा के लोग स्नान करते हैं। तो साबुन लगा के लोग क्यों स्नान करते हैं? तो किसी से सुनिएगा तो कुछ लोग आप, हम आपसे पूछें कि आप साबुन लगा के क्यों स्नान करते हैं, तो कुछ लोग कहते हैं कि सर मैल छुड़ाने के लिए। तो मैल छुड़ाने के लिए साबुन लगाते हैं तो सर्फ से नहाइए ना, डिटर्जेंट से, सर्फ से स्नान कीजिए, डिटर्जेंट से स्नान कीजिए, पूरा मैल छूट जाएगा। सस्ता भी पड़ता है और मैल भी पूरा छूट गया। देखिए मैल जब मैंने हाथ में मोबिल लग गया, कोई रिफिल लग गया, स्याही लग गया, तो हम लोग छुड़ाने के लिए सर्फ का इस्तेमाल करते हैं, साबुन का नहीं। सर्फ ज़्यादा छुड़ाता है। तो जब मैले छुड़ाना है तो सर्फ से स्नान कीजिए, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका मतलब हुआ कि इसमें दूसरा कारण छिपा हुआ है। इस चीज़ को समझना जरूरी है, दूसरा कारण छिपा हुआ है।
स्टेशन पर कोई खड़ा है, स्टेशन पर आप जाए हैं, प्लेटफॉर्म पर खड़े हैं, तो देखिएगा बगल में कोई लोग कहते हैं कि बबुआ साइड हो जा, ट्रेन आई तो तारा के खींच ली। काहे खींच ली हो, ट्रेनों में हाथ पैर बा, कैसे खींच ली? लेकिन नहीं होता है वास्तव में, बहुत से लोग एक दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं, ऐसा लगता है कि हाँ हम आगे की ओर गिर जाएंगे। सवाल है ऐसा क्यों होता है, ये किस तरह से ऐसा क्यों है? आप स्नान करके निकलते हैं, स्नान करके निकलिएगा, देखिएगा बाल सब सट जाता है। तो किसी से पूछिएगा कि स्नान करके निकलने से बाल क्यों सट जाता है, तो कुछ लोग कहते हैं कि पानी बनू है, भींगल बा, यही के चलते सटल बा, सूख जाए तो अलग अलग हो जाए, यानी पानी के वजह से सट गया, ऐसा आप बता रहे हैं। कपड़ा में भी यही होता है, जैसे ये मान लीजिए ये कपड़ा है अभी खुला हुआ है, इसको भिंगा देंगे तो देखिएगा ये इस तरह से खुला हुआ नहीं रहेगा, सट जाएगा, यानी पानी की वजह से सट गया, पानी की वजह से ये सट गया। लेकिन हम कहते हैं कि इसी कपड़ा को बाल्टी में डाल दीजिए पानी में, देखिएगा ये खुल जाएगा। इसी कपड़ा को यदि आप बाल्टी में डाल दीजिएगा तो ये खुल जाएगा। तो अब बताइए कि खुल क्यों गया, तो कहते हैं लोग कि पानी की वजह से। तो एक बार आप कह रहे हैं कि पानी की वजह से सट गया, एक बार कह रहे हैं कि पानी की वजह से हट गया। यही समझना है कि क्या कारण है, क्यों ऐसा होता है, क्या रीजन है इस तरह का होने का। वर्षा की बूंदें गोल गोल क्यों गिरती हैं? यानी मेरा कहने का मतलब कुल मिलाकर के आप ब्रश करते हैं, सुबह में ब्रश कीजिए, गर्म पानी से ब्रश कीजिए, देखिए आपको कितना कंफर्टेबल फील होगा, कितना आपको आसान लगेगा। आप देखे होंगे चापाकल के मुंडी खोलना हो या ट्रक में जैक लगाना हो या ट्रक का नट बोल्ट खोलना हो, लोग रॉड लगा देते हैं, बांस लगा देते हैं। क्यों ऐसा लगा देते हैं, क्या वजह है? चापाकल का हैंडल आप कभी देखे होंगे, चापाकल का हैंडल मान लीजिए है, ऐसे हम चापाकल चला रहे हैं, कभी चला चापाकल का हैंडल टूट जाए यहाँ तक, और अब आपको चलाने के लिए कह दिया जाए, अब आप चला के देखिए कितना टफ है। कभी टूटे हुए हैंडल से पानी निकालिए एक लोटा तो कितना हालत ख़राब हो जाएगा। या कभी ट्राई करके देखिए, जैसे हैंडल यहाँ तक है ना, आप यहाँ हैंडल मत पकड़िए, यहाँ हैंडल पकड़िए, आप चलाने की कोशिश कीजिए, कितना टफ लगता है। आखिर क्या रीज़न है? कुल मिलाकर हम ये कहना चाह रहे हैं कि हमारे आसपास की चीज़ों को यदि आप ऑब्जर्व करते हैं, आसपास की चीज़ों को, आसपास की घटनाओं को आप ध्यान से देखते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको physics में इंटरेस्ट बन जाएगा, भौतिकी आपको आसान लगने लगेगा। आप जानते होंगे, एक लाइन, एक कहावत पढ़े होंगे, कहावत नहीं मैंने सवाल पढ़े होंगे कि बंद गाड़ी अचानक जब चलना स्टार्ट करती है तो यात्री पीछे की ओर गिर जाते हैं, क्यों? आप देखे होंगे ऐसा। तो इसका इस सवाल पढ़े हैं, तो सवाल पढ़े हैं तो यदि आपको इस तरह से चारों तरफ घटनाएं बताई जाए, हर थ्योरम पर आपको इस तरह की घटना बताई जाए, हर थ्योरम पर इस तरह की घटना बताई जाए, देखिए तो आपको आसान लगेगा कि नहीं लगेगा। आप ये कहीं पर ज़मीन पर पानी गिरा दीजिए थोड़ा सा, आप पानी गिरा, जैसे यहाँ पर पानी गिरा दीजिए, और हम लोग ऐसा गलती कभी-कभी करते हैं कि भींगे मत, तो हम लोग ऐसे ऐसे लाइन खींच देते हैं। और देखिएगा ऐसे करिएगा ना तो पानी बिल्कुल अब इसी लाइन से आएगा, जैसे लगता है कि पाइप में बह रहा है। अब ऐसे क्यों हो रहा है? आप केवल ऐसे कर दिए तो पानी अब सब इसी से आएगा, इसी रास्ते से आएगा। ऐसा क्यों होता है? समझना ज़रूरी है। कभी-कभी गांव देहात में बैर अमरूद का पेड़ है, जामुन का पेड़ है, कोई एगो मित्र चढ़ा हुआ है, बाकी सब नीचे है, तो नीचे से लोग कहते हैं तनी हिलई है, दोमी है, तो ऊपर वाला हिला रहा है, गिर नहीं रहा है। तब नीचे से लोग कहते हैं थोड़ा रुक जो, रुक के हिलई है। ये भी सोचने वाली बात है। एक बार हिला रहा है, नहीं गिर रहा है, तो नीचे वाला मित्र कहता है कि थोड़ा रुक जो, रुक के हिलई है, और जब रुक के हिलाता है तो गिरने लगता है। आखिर क्या रीजन है, ऐसा क्यों होता है? ये सब समझना जरूरी है। एक और आपको बता दें थोड़ा सा, ठंड जब लगती है, ठंड जब लगती है तो आदमी देखिएगा हाथ पैर सिकुड़ के आदमी बैठता है, हाथ पैर सिकुड़ लेता है। रजाई में ठंड के मौसम में घुसेगा एक आदमी तो देखिएगा हाथ पैर पूरा एकदम सिकुड़ कर, भले कतनो बहादुर काहे ना होखा, लेकिन शुरू शुरू रजाई में घुसबा हाथ पैर सिकुड़ लेबा, आखिर का है, का रीजन बा? एक आदमी पहले से रजाई में घुसा हुआ है, रजाई गर्म करके रखे हुए है, दूसरा बाद में बाहर से आया, और जैसे ही टच कराता है तो जो पहले से रजाई में होता है वो, वो कहता है भगल नंबर लगा भग, यानी हटा देता है। तो जो बाहर से जो आता है वो कहता है बस तनी सुन, तनी सुन। सोच के देखिए, जो बाहर से आ रहा है उसको मज़ा आ रहा है, और जो अंदर में पहले से रजाई में है उसको ख़राब लग रहा है। आखिर क्या रीज़न है? दोनों तो पैरे टच करा रहे हैं, तो एक को मज़ा क्यों आ रहा है और एक को ख़राब क्यों लग रहा है? एक को अच्छा क्यों लग रहा है, एक को ख़राब क्यों लग रहा है? ये सोचने वाली बात है। सब सवाल को जब आप ऑब्जर्व करिएगा अपने आसपास में तो श्योर है भौतिकी आपको आसान लगने लगेगा। इन सब का कारण हमारे आसपास भौतिकी में उपलब्ध है। इन सब का कारण हम अपने आसपास में समझते हैं, देखने की कोशिश करते हैं। तो कुल मिलाकर के हम बहुत से ऐसे एग्जाम्पल है, लाखों हजारों हमारे आसपास जो भी है, कुल मिलाकर के भौतिकी क्या है तो हमारे आसपास के चीज़ों का अध्ययन है, हमारे समाज के चारों तरफ की घटनाओं का अध्ययन है भौतिकी। हम अपने आसपास जो भी चीज़ देखते हैं उसमें कहीं ना कहीं भौतिकी है। और हर एक थ्योरम के साथ आपको यदि इस तरह के एग्जाम्पल दिए जाएं तो यकीन मानिए आपको भौतिकी आसान लगेगा। खैर, हम लोग आज का क्लास कुछ देर पर समाप्त करते हैं। कुछ क्वेश्चन दे दे रहे हैं, इस क्वेश्चन को आप लोग बना करके रखिएगा, हम अगले वीडियो में इस क्वेश्चन को मिलवा देंगे। ज़्यादा कुछ क्वेश्चन नहीं है, मामूली सा जोड़ घटाव गुना और भाग। हम आपका मैथ का कुछ कैलकुलेशन चेक करना चाहते हैं तो चार पांच क्वेश्चन दे दे रहे हैं, जोड़ घटाव गुना भाग, उसको आप बनाइएगा।
इसको आप बनाइएगा और हम देखते हैं कि आपको कितना समझ में आ रहा है, कितना नहीं है। हम नेक्स्ट वीडियो में इसको मिलवा देंगे। क्वेश्चन लिख लीजिएगा, समझिएगा। क्वेश्चन है चार दशमलव पाँच सात गुना दस के पावर छः प्लस तीन दशमलव दो सात गुना दस के पावर पाँच। दूसरा क्वेश्चन है दो दशमलव सात जीरो माइनस एक दशमलव चार गुना दस के पावर दो दशमलव सात जीरो गुना दस के पावर तीन माइनस एक दशमलव चार गुना दस के पावर दो। तीसरा क्वेश्चन है वर्गमूल है पच्चीस गुना दस के पावर नौ, पच्चीस गुना दस के पावर नौ। चौथा भी वर्गमूल है सोलह गुना दस के पावर सोलह गुना दस के पावर आठ। पांचवा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन है R square plus L square, ये थोड़ा टफ हो जाएगा, इसको छोड़ देते हैं। एक एग्जाम्पल ये देखते हैं, एक बाटा एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस, एक बाटा एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस। ये पांचों क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करके इसको जो है सॉल्व करके रखिएगा। हम नेक्स्ट वीडियो में इन पांचों क्वेश्चन को मिलाएंगे। तो आज के वीडियो में हम इतना ही रहने देते हैं। धन्यवाद। आप लोग जो है दिन आपका शुभ हो, एंजॉय करिए।